हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग platform पर तहे दिल से स्वागत है। जैसा कि आप जानते हो, अगर ये जानते हैं कि अगर हम कोई भी एग्जामिनेशन, जैसे चाहे वो स्टेट के एग्जामिनेशंस हों या यूपीएससी ही क्यों ना हो, सारे स्टेट एग्जामिनेशन में अगर देखा जाए तो साइंस का रोल बहुत ही जबरदस्त है। और खासकर अगर हम bpsc की बात कर लें या बिहार एसआई की बात कर लें या सीडीपीओ की बात कर लें, तो वहां पर साइंस का क्या लेवल होता है ये आपको बताने की कोई बहुत ज्यादा जरूरत नहीं, आप अच्छी तरह से जानते हो। क्योंकि अगर पीटी आपको पास करना है तो बेटा बिना साइंस के ये पॉसिबल ही नहीं है। तो मैं आपको आज इसी साइंस को पढ़ने का तरीका बताऊंगा। वास्तव में आप जानते हैं इसके लिए बहुत ज्यादा बुक की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एनसीईआरटी के कक्षा 6 से लेकर के 12वीं तक का हमें साइंस पढ़ना है। और आज हम बताएंगे कि एनसीईआरटी ही कैसे पढ़नी। मेन हमारा मोटो क्या है, एनसीईआरटी को फोकस करना। हालांकि एनसीईआरटी के साथ हम लूसेंट को भी प्रैक्टिस है ना बुक के रूप में ले सकते हैं, घटना चक्र को भी प्रैक्टिस बुक के रूप में हम लोग ले सकते हैं। ये दो चीज, तीन चीजों को आपके ध्यान रखना। लेकिन याद रखना बेटा, हमें जब बहुत अच्छी तरह से समझना है साइंस को तो बिना एनसीईआरटी के हम नहीं समझ सकते। और हां, ऐसा नहीं है कि 6 से लेकर के 12वीं तक हमें सारे टॉपिक पढ़ने हैं, उसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, किस किस आ, मतलब क्लास के कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, इसकी चर्चाएं आज हम करेंगे। इसलिए काफी बच्चों का काफी बच्चों की ये डिमांड रही है, इसलिए करेंगे। और हां, एक चीज मैं बता दूं, Unacademy पे जो सबसे जबरदस्त अभी जो कम्बैट होने वाली है टारगेट 67th bpsc को लेकर के, तो आप देख सकते हैं कि bpsc जो है यहां पर जो जनवरी 30 को होने वाला है जो ये एग्जाम, या बारह बारह बजे दोपहर को 12 बजे आप देख सकते हैं, टाइमिंग आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो ये 60 मिनट में 60 क्वेश्चंस आपको करनी है और अगर इसमें आप अच्छी रैंक लाते हैं तो इसमें 100% आपको स्कॉलरशिप मिलने जीतने का मौका मिलेगा। तो बेटा याद रखना, ये आपके लिए बहुत बड़ी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, तो आप इसको जरूर करें और इसमें जरूर आप सफल बने। और साथ ही यहां 50 भाग्यशाली प्रतिभागी होंगे जिनको एक्साइटेड गिफ्ट वाउचर्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये ध्यान रखिएगा बेटा, 30 तारीख को ये कतई ही आपको भूलना नहीं है कि 30 तारीख को ये है कि नहीं। तो 30 तारीख को आपको यहां पर आना ही आना है किसी भी तरीके से, ओके। चूंकि 60 मिनट में 60 क्वेश्चन करने हैं और स्कॉलरशिप आपको भर भर के मिल रही है, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका है। क्योंकि नया साल है और नए साल में नए तरीके से कुछ किया जा रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ये अपॉर्चुनिटी, इसलिए इसको बिल्कुल भी जाया होने ना दीजिए। तो आज से ही एकदम दिमाग में बैठा लो कि यहां पर हमको ये एग्जाम देना है। खैर चलिए, हम आपको जो हम आज टॉपिक जिस, जिस पर हम डिस्कस करने वाले हैं वो टॉपिक मैंने आपको क्या बताया कि हम एनसीईआरटी कैसे पढ़ें, आखिर विज्ञान में एनसीईआरटी को कौन कौन से टॉपिक पढ़ें। सबसे बड़ी समस्या तो ये होती है, सभी लोग बता देते हैं कि एनसीईआरटी पढ़ो 6 से लेकर के 12वीं तक, लेकिन 6 से लेकर के 12वीं तक साइंस की एनसीईआरटी पढ़ना, क्या सारे टॉपिक पढ़ना क्या इतना आसान है, क्या पढ़ लिया जाएगा?
आसान तो बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, इसीलिए मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि एनसीईआरटी की बुक से कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है, किस-किस क्लास की, किस किस क्लास की एनसीईआरटी का कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है, मैंने सब इकट्ठा किया हुआ है। मैं आपको वही दिखाना चाहता हूं, वही बताना चाहता हूं। और हालांकि अब मैं यूट्यूब पे उसको करा भी रहा हूं। अगर कोई भी ये यहां पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो bpsc और सीडीपीओ के लिए ही या बिहार एसआई के, ये बेटा यूपीएससी, यूपीपीएससी या राजस्थान है, राजस्थान पीएससी या एमपीपीएससी, जितने भी एग्जामिनेशंस हैं सबके लिए समझ लीजिए एकदम रामबाण है। अगर आप चाहते हैं कि स्टेट सिविल एग्जाम्स को हम अच्छी तरह से क्रैक कर सकते हैं तो साइंस को एनसीईआरटी से आपको पढ़ना ही पड़ेगा बेटा, ऐसा नहीं है, क्योंकि साइंस टेक्नोलॉजी में भी वो पार्टिसिपेट करेगा। तो आइए हम लोग देखते हैं और आपको हम समझाने की कोशिश करते हैं कि कौन-कौन से कैसे कैसे टॉपिक को हम कवर करेंगे। ओके, आइए हम लोग यहां पर आपको बताते हैं। बहुत बस एक सेकेंड, एक सेकेंड, बस तुरंत मैं लौटता हूं, ये अलार्म बज रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको शायद दिखाई दे रहा हो, टॉपिक आपको दिख रहा होगा, सारे सारे टॉपिक आपको दिख रहे हैं ना, दिख रहा है कि नहीं? मैं थोड़ा सा ये डार्क कर देता हूं, शायद आपको ना दिख रहा हो तो ये मैं हल्का सा डार्क कर दे रहा हूं, तो आपको अभी दिखेगा ये, ठीक है, अभी तो दिख रहा होगा, हाँ क्लियर हो रहा है आपको, अच्छा अच्छा दिख रहा है, कोई कोई बात नहीं। तो यहां पर देखिए मैंने यहां पर टॉपिक्स सारे लिखे हुए हैं और टॉपिक्स में खैर वहां नंबर ऑफ क्लासेस की बात है, क्लास में जब हम पढ़ाते हैं तो कितना क्लासेस लगता है इनको कवर करने में, हमने यहां पर इसको लिख दिया है ताकि आपको कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। यहां पर आइए हम आपको लेके चलते हैं लल्ला और समझाते हैं कि जैसे अब हमें टॉपिक नंबर वन पढ़ना है, यहां पर हम हाईलाइटर का यूज करेंगे ताकि आपको समझ में आए। अच्छा रेड कलर ले लेता हूं। तो वन टॉपिक जब हम पढ़ेंगे तो बेटा आप देख रहे हैं सेल या कोशिका चक्र, कोशिका विभाजन, आप देख रहे हैं ना सेल। तो इसमें मैं जो पढ़ा रहा हूं साइंस जो है वो एनसीईआरटी, इधर हिंदी और इंग्लिश। आप साढ़े नौ बजे आ सकते हैं, नाइन थर्टी ए एम पर पूरी पूरी हम एनसीईआरटी को कवर कर रहे हैं। तो अगर आप चाहें तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए जैसे कक्षा छह, क्लास एट की टॉपिक आठ, क्लास नाइन का टॉपिक फाइव और क्लास इलेवन का टॉपिक एट और टेन, ये मिल करके आपका ये टॉपिक को कवर करेंगे। मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? तो जिस तरीके से मैं आपको यहां दिखा रहा हूं मेरे लाल मेरे बच्चे, तो आप उस तरीके से कवर कर सकते हैं। इसको मैं चार क्लासेस, पांच क्लासेस या जो भी क्लासेस हैं, तो ये कहां कहां टॉपिक है, ये कोशिका से संबंधित हम वहां पर देखेंगे। इसी तरह से अगर दूसरे टॉपिक की बात करें तो टिश्यू, क्योंकि कोशिका के बाद हमको टिश्यू पढ़ना है, तो उसको हम देखेंगे कि वो किस किस क्लास की किस किस टॉपिक में है। तो यहां पर देखिए क्लास नाइन्थ का टॉपिक आप लेंगे, है ना, सिक्स, और क्लास इलेवेंथ का टॉपिक लेंगे सिक्स और सेवन, तो हमको ये दोनों मिल जाएंगे। यहां पर आपको क्लियर हो रहा है ना, दिख भी रहा होगा आपको। तो यहां पर ये देखिए ये सारे के सारे टॉपिक को हमको कवर करना है, आराम से आपको ये पता चल जाए। खैर क्लासेस की बात छोड़ो, आपको क्लासेस से मतलब नहीं अभी, अभी हमको क्या पढ़ना है, इसमें कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, ये आपको बेहद जरूरी है। बात क्लियर यहां तक क्लियर हो रही ना?
बोलो भाई कोई समस्या नहीं ना? बिल्कुल यही चीजें चाहिए मुझे। इसके बाद हम न्यूट्रिशन, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, देखिए क्लास सातवीं में भी है, क्लास ग्यारहवीं में भी है, तो ये दोनों कवर करने पड़ेंगे। इसी तरह से अगर हम डाइजेशन की बात करें या पाचन की बात करें तो यहां पर देखिए कक्षा सातवीं का भी पढ़ना होगा और ग्यारहवीं का भी पढ़ना होगा। अब देख रहे हैं ना कि सारे ऐसा नहीं कक्षा छह सात आठ नौ दस सबका जो है जहां है बस उसी को कवर कर लेना है। मैंने इसीलिए एक निकाल दिया है। तो आप अगर चाहें तो सारी एनसीईआरटी को निकाल करके यही यही पेजेस आपको रख लीजिए, यही आपको जरूरत है, फालतू की चीजों का जरूरत ही नहीं। हमें लग रहा है कि ये कम सही दिख रहा है, चलो हम ग्रीन कलर लेते हैं तो देखते हैं। और शरीर, अब यहां पर सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करेंगे, सर्कुलेशन, तो ब्लड सर्कुलेशन का देखो क्लास सेवन में भी होगा और इलेवेंथ में भी होगा। टॉपिक भी हमने यहां पर लिख दिया हुआ है कि कौन सा टॉपिक होगा। तो इस तरीके से आप हर चीजों को पढ़ेंगे। इसी तरह से जैसे रेस्पिरेशन की बात करें या श्वसन की बात करें तो सातवीं में भी है, ग्यारहवीं में भी है, आप देख रहे हैं ना। तो इस तरीके से हमको टॉपिक को कवर करना है मेरे लाल, मेरी बच्चे समझ पा रहे हो ना। इसी तरह से हम अगर आगे बढ़ते हैं तो लल्ला आप देखिए आगे वाले भी क्लासेस में हमें लग रहा है कि थोड़ा छोटा लिखा गया है क्या, अब तो जो लिख गया है बेटा वही है, लेकिन मुझे लग रहा है कि दिख तो रहा है, ऐसा तो नहीं है, हाँ दिख रहा है, ठीक है कोई बात नहीं। तो इस तरीके से अगर हम यहां पर बात करें तो जैसे एक्सक्रीशन की बात करें तो एक्सक्रीशन में आप देखिए ये हम हिंदी इंग्लिश दोनों साथ में लेकर के चलते हैं, बाइलिंगुअल होता है वो, है ना। ग्यारहवीं क्लास का ही हम लोग इसमें ज्यादा प्रायोरिटी देंगे, हालांकि पिछली क्लासेस में भी, पिछली कक्षाओं में भी, लेकिन यहां पर हम सिर्फ पढ़ेंगे, ये सबको कवर कर ले जाएगा। जहां पर जो नहीं कवर करेगा हम उसके लिए हर टॉपिक को कवर करेंगे। जैसे यहां पर देखिए हार्मोन की बात होगी तो हार्मोन देखिए कक्षा आठवीं यानी क्लास आठवीं में भी है और टेंथ में भी है और इलेवेंथ में भी है, तो हमें इन तीनों को कवर करना पड़ेगा। इसी तरह से अगर हम नर्वस सिस्टम की बात करेंगे तो ये क्लास दसवीं में और क्लास ग्यारहवीं में, ये दोनों में हमको कवर करना पड़ेगा। देख रहे हैं ना कि हमें कौन कौन सा कवर करना है। जीवन कैसे, जनन कैसे होता है जीवों में, यानी रिप्रोडक्टिव सिस्टम, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम सातवीं में भी है, आठवीं में भी है, दसवीं में भी है और बारहवीं में भी है, तो हम इनका समग्र रूप पढ़ेंगे। इस तरीके से मैं आपको ये जो बता रहा हूं, मेरा सिर्फ मोटो है कि आपको कौन कौन सी क्लासेस को कवर करने, फालतू फालतू मतलब कौन कौन से टॉपिक को पढ़ना है। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा, ये इतना इंपॉर्टेंट चीज है कि पूरी यूट्यूब पे खोजते रह जाएंगे बेटा, वो आपको मिलने वाला नहीं। इसलिए बहुत बारीकी से इसको देखिए और आप एक एक क्लासेस को पढ़ने। फिर उसके बाद क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं, तो नाइन्थ क्लास में है और इलेवेंथ क्लास में है, तो ये सारा का सारा चीजें जो है वो कवर कराई जाएंगी। तो आप देख रहे हैं ना मैं किस तरीके से एक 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 टॉपिक को कवर किया हूं, और इस तरीके से बहुत ही मजेदार है। इस तरीके से अगर पढ़ेंगे तो निस-, निसंदेह कि आपका हर टॉपिक जो है ना साइंस का आपकी मुट्ठी में होगा, बहुत ही मजेदार है। और जब इस क्रम से जो हमने बनाया हुआ इस क्रम से पढ़ते हैं तो उन्हें पढ़ने का एक, एक अलग ही आनंद आता है, समझ पा रहे हैं ना, बहुत एकदम उम्दा आनंद आता है। एक सेकंड रुक जाओ, बस हम थोड़ा पानी पी लें।
ठीक है ना, मेरी बात समझ में आ रही? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसी इसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं हम। यहां देखो पुष्पी वही मार्फोलॉजी यानी आकार की, की बात करेंगे। आप कितनी बार पूछता है कि आ, आ, जो आ, आलू जो है वो जड़ है कि तना है, जैसे मूली की बात कर लेता है, गाजर की बात कर लेता है, या आ, क्या बोलते हैं उसको अदरक की बात कर लेता है, या हल्दी की बात कर लेता है, तो ढेर सारे ऐसे हैं। या टेंड्रिल्स जो प्रतान होते हैं, पत्तियां, फिलोक्लेड क्या हो जाती हैं, क्लैडोड्स क्या हो जाती हैं, जो ये सारी चीजें होती हैं उन सब बारे में यानी मार्फोलॉजी के बारे में हम लोग यहां पर बात करेंगे। और साथ ही अब आ जाती है बीमारियां, तो बीमारियां हमें क्यों होती हैं, कैसे होते हैं, हम कक्षा नाइन्थ में और ट्वेल्थ में ये है डिजीजेस के बारे में हम लोग वहां पर ही अध्ययन करेंगे। इसी तरीके से आगे जैसे ही बढ़ते हैं हम लोग तो फिजिक्स वाला टॉपिक आ जाता है जिसमें रिफ्लेक्शन है ना, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो वहां पर अगर हम देखें तो छठी क्लास में भी है, सातवीं में भी है, आठवीं में भी है और दसवीं में भी है। इन तीनों को अब देखिए फिजिक्स और केमिस्ट्री में हमको ग्यारहवीं बारहवीं बहुत ज्यादा नहीं जाना है, फिजिक्स केमिस्ट्री में हमको दसवीं के अंदर ही रहना है। हाँ, बायोलॉजी के कुछ टॉपिक हैं जिसके लिए हमको ग्यारहवीं और बारहवीं में भी जाना पड़ेगा, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है ना वो आपको सिर्फ और सिर्फ क्या होगी, टेंथ लेवल तक ही रहेगी। साउंड की अगर हम बात करें तो साउंड देखिए क्लास एट्थ में है, क्लास नाइन्थ में है, तो हमको यहां पर ही ये पढ़ लेना है। हीट की बात करेंगे तो हीट टॉपिक जो है वो सेवंथ में है, तो यहां पर आपका ये कवर हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय इसकी बात करेंगे तो क्लास सिक्स में भी है, सेवंथ में भी है, एट्थ में भी है, टेंथ में भी है। तो आप देख रहे हैं ना कि कहां कहां कौन कौन से टॉपिक हैं, ताकि बार बार जैसे बोलते हैं कि ये कक्षा आपका पढ़ लो, फिर वो पढ़ लो, फिर वो पढ़ो, नहीं। जब एक टॉपिक अगर आपको जैसे मान लीजिए लाइट पढ़ रहे हैं तो लाइट में आप क्लास सिक्स का, सेवंथ का, एट्थ का और टेंथ का, ये चारों को पहले पढ़ने के बाद तब आगे आप टॉपिक पढ़ेंगे। इससे क्या होगा, आपका सारा खाका तैयार हो जाएगा। शुरुआत से जो वो होती है छोटी क्लासेस होती है वो बहुत ही बेहतर तरीके से पढ़ने का आपको सिखाती है बच्चों की तरह। तो आप यहां से पढ़ते हुए जाएंगे तो आगे बढ़ेंगे, फिर इसमें आएंगे, फिर इसमें आएंगे, तो ऐसे टॉपिक पढ़ने में बहुत आनंद आता है। और मेरे साथ जब आप पढ़ोगे तो आप अगर जो क्लासेस ले रहे हैं उनसे आप पूछिए, मजा मजा भी आ रहा है पढ़ने में, तो ठीक है ना। इस तरीके से आप लोग जो है जुड़ने की कोशिश करेंगे। ओके, आई होप मेरी बातों को आप लोग अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहां देखिए बल तथा गति है ना, बल और गति के नियम यानी force and law of motion, physics का ही टॉपिक है। तो हम लोग ये कक्षा आठवीं में है और नौवीं में, यानी क्लास एट्थ और नाइन्थ, ये दोनों में आपको मिलेगा। टॉपिक भी हमने लिखा हुआ है, टॉपिक कौन कौन सा है आपको दिखाई ही दे रहा होगा। और यहां पर फ्रिक्शन की बात करेंगे, घर्षण क्लास एट्थ का हम लोग यहां पर देखेंगे। अब ग्रेविटी की बात करेंगे या ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करेंगे तो यहां नाइन्थ में देखेंगे तो नाइन्थ क्लास की जहां पर है तो उसको हम लोग कवर करेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि बहुत ढेर सारे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है हम एक ही साथ सब चीजों को कवर कर सकते हैं। देख सकते हैं आसान है, बहुत बेहद आसान है आप अगर इस तरीके से पढ़ना चाहें। अब देखिए केमिस्ट्री की अगर हम थोड़ी सी बात करें तो परमाणु संरचना को देखो, क्लास किसके पढ़ने हैं आपको, नाइन्थ के पढ़ने, क्लास नाइन्थ में आपको इसको पूरा का पूरा कवर कर लेना, आपको ग्यारहवीं तक नहीं जाना है। भौतिक और रासायनिक परिवर्तन की बात करें तो क्लास सेवंथ में ही आपका पूरा का पूरा कवर, आप उठाकर देख लीजिए, इसके बाहर सवाल ही नहीं आए हुए हैं। मैंने तो सारे के सारे सवालों को देखा हुआ है ना, तो इससे बाहर सवाल ही नहीं आए हैं। बिल्कुल आप उठा करके देख लीजिए। और मैं आपको एक एक जब पढ़ाता रहता हूं तो एक एक सवाल मैं करवाता हूं, जो आए भी हैं, जो आ भी सकते हैं, जो भी एनसीईआरटी से जितने भी बने सवाल हैं सब हमने करवाया हुआ है, ठीक है, करवा भी रहे हैं। और यहां पर क्लासिफिकेशन जब हम देखें पीरियोडिक प्रॉपर्टी या पीरियोडिक टेबल देखेंगे तो वहां क्लास टेंथ में हम लोग पहुंचेंगे। क्लास टेंथ में पीरियोडिक टेबल दिया है, बस उसी लेवल पे हम लोग पढ़ेंगे कि पीरियोडिक प्रॉपर्टी क्या है, वहां पर एलिमेंट कैसे रखे, उनकी प्रॉपर्टी क्या है, है ना, जितने भी ग्रुप हैं, जितने भी पीरियड हैं, सबके बारे में हम लोग थोड़ी थोड़ी जानकारी लेना है, बहुत ज्यादा तो पढ़ना नहीं। दसवीं लेवल का तो आप समझ ही सकते हैं, और इससे ज्यादा आपका पूछेगा ही नहीं वो, ठीक है ना। यहां पर वहीं पर मेटल्स और नॉन मेटल की अगर हम बात कर लेंगे बेटा, तो मेटल और नॉन मेटल कक्षा आठवीं और दसवीं यानी ये एट्थ क्लास की और टेंथ क्लास की एनसीईआरटी इसको पूरी तरह से कवर कर सकता है। इसी तरह से कार्बन और उसको यौगिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आप जान ही रहे हैं, है ना, इस टेंथ में हम इसको देख लेंगे। इसी तरीके से अगर हम एसिड बेस और साल्ट्स की बात करेंगे तो बेटा एक क्लास जो है टेंथ में है, तो ये ढेर सारे जो आपको टॉपिक जो बहुत इधर हौच पौच लगते थे या सब बिखरे बिखरे से लगते थे ना, वो आपको बेटा एक ही जगह मिल जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे हैं ना? और ये अगर एक ही जगह मिल जाएगा मेरे लाल, तो आप देख सकते हैं ये आपके लिए जो मैंने टेबल बनाया है ना, एकदम समझ लीजिए रामबाण है। और खासकर उनके लिए जो स्टेट पीसीएस दे रहे हैं, चाहे वो इंडिया को कोई भी स्टेट पीसीएस दे रहे हैं बेटा, बिना इनके पढ़े उनका कोई उद्धार नहीं होने वाला है, मैं आपको बता दूं पहले से। इसके साथ में लूसेंट और घटना चक्र जैसे प्रैक्टिस पेपर को भी आपको रखना होगा। तो यही बस आपको करना, कुछ नहीं करना। एनसीईआरटी के ये सारे सिलेबस को, सारे टॉपिक को कवर कर लो, और साथ ही आप जानते हैं कि और क्या कवर करना है और कुछ नहीं, और सिर्फ प्रैक्टिस पेपर। तो सिर्फ तीन ही बात मैंने बताया, एनसीईआरटी और एनसीईआरटी में जो जो टॉपिक हमने बताया बस यही यही टॉपिक पढ़ना, फालतू के और कोई नहीं पढ़ना। ऐसा नहीं कि पूरी छह से लेकर के बारहवीं तक हर टॉपिक पढ़ते चले जो जिसका कोई मतलब ही नहीं। इसीलिए मैंने एनसीईआरटी टेस्ट सीरीज जो है ना, और एनसीईआरटी सीरीज सॉरी एनसीईआरटी सीरीज पूरी की पूरी स्टार्ट की है यूट्यूब पे। अगर आप चाहते हैं तो बिल्कुल ज्वाइन कीजिए उसको, और एक एक टॉपिक को आप अच्छी तरह से क्लियर करते हुए चलेंगे। ढेर सारे बच्चे हैं जो कि ज्वाइन किए हुए हैं और पढ़ने का आनंद भी ले रहे हैं। तो इस तरह से ये हमारा पूरी पूरी एनसीईआरटी देख रहे हैं ना, इतने में ही पूरी एनसीईआरटी सिमट गई जितना आपको पढ़ना है। तो ये वाली बातें आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे।
हम क्या बताना चाहते हैं, bpsc कॉम्बैट टारगेट 67 सीसी, यानी ये 67 जो है सिविल एग्जाम जो कंबाइंड एग्जामिनेशन है उसके लिए आपको ये कवर करना है। और ये 30 तारीख को आप यहां पर देख रहे हैं बेटा कि ये क्या है, 30 जनवरी को 12 बजे इस पे 60 सवाल 60 मिनट के अंदर आपको करना है और इस पे 100% का स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस हैं। और यही नहीं, 50 जो प्रतिभागी जो पार्टिसिपेंट होंगे उनके लिए एक एक्साइटिंग गिफ्ट भी है आपके सामने दिखाई दे रहा है। जैसे आपको सैमसंग के मोबाइल्स मिल सकते हैं, हेडफोन जेबीएल का हेडफोन मिल सकता है, गूगल बाबा मिल सकते हैं। तो ये ढेर सारे जो है ढेरों सारे उपहार हैं। तो आप ये याद रखिए, बिल्कुल भी आपको भूलना नहीं है, ध्यान रखना है, इसको ज्वाइन करना है और सफलता को सुनिश्चित करना है। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही। फिर हम नए वीडियो के साथ फिर आपसे मुखातिब होंगे, आपसे फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Let's crack bpsc. Thank you.